किसान साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel agriculture point number one में। किसान साथियों, आज हम बात करेंगे गेहूं की अगेती किस्मों के बारे में, क्योंकि अगेती किस्मों की बिजाई 25 अक्टूबर से लेकर 5 नवंबर तक की जाती है। जिन किसान भाइयों ने गेहूं की अगेती बिजाई की थी, उनकी गेहूं की फसल लगभग 80 से पचासी दिन की हो चुकी है। यह है आपकी पैदावार या आपके उत्पादन को बढ़ाने का सही समय है। तो आइए जानते हैं कि ये अगेती किस्में कौन-कौन सी हैं और इस समय आप ऐसा क्या कर सकते हैं जिससे कि आप अच्छी पैदावार लेकर अच्छे उत्पादन के सारे रिकॉर्ड तोड़ सकें। इससे पहले अगर आपने हमारे YouTube channel agriculture point number one को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। गेहूं की अगेती किस्मों में डी वी डब्ल्यू एक सौ सतासी, डी वी डब्ल्यू तीन सौ तीन, डी वी डब्ल्यू तीन सौ बत्तीस, डब्ल्यू एच बारह सौ सत्तर, ये कुछ पिछले सालों में निकाली गई अगेती वैरायटी हैं। और जो इसी साल 2023 में जिन किस्मों की बिजाई की गई है उन किस्मों में डी वी डब्ल्यू तीन सौ सत्ताईस, डी वी डब्ल्यू तीन सौ सत्तर, डी वी डब्ल्यू तीन सौ इकहत्तर, डी वी डब्ल्यू तीन सौ बहत्तर हैं। भारतीय गेहूं और जौ अनुसंधान संस्थान करनाल द्वारा इन्हें निकाला गया है। अब बात करते हैं इन अगेती किस्मों की विशेषताओं के बारे में, कि इनमें ऐसा क्या है, क्यों हमारे किसान इन वैरायटियों की बिजाई करें। सबसे पहले बात आती है गेहूं की इन किस्मों में मौसम का प्रभाव नहीं पड़ता, जिससे फसल खराब होने की संभावना न के बराबर होती है। इन किस्मों में रोग लगने का खतरा भी न के बराबर होता है। यह रोग प्रतिरोधी किस्में हैं। गेहूं की इन अगेती किस्मों से हमारे किसान अन्य किस्मों की अपेक्षा अधिक पैदावार प्राप्त कर सकते हैं। हमारे किसानों को देखभाल भी कम करनी पड़ती है, कीटनाशक का छिड़काव नहीं करना पड़ता, जिससे हमारे किसानों के खर्च में भी कमी आती है। तो किसान साथियों, जिन भी हमारे किसान भाइयों ने इन अगेती किस्मों की बिजाई जो है पाँच नवंबर से पहले कर दी थी, उनकी फसल जो है अस्सी से पचासी दिन की हो चुकी है। और इन अगेती वैरायटियों में इस समय जो है दूसरी बार प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर, जिसे PGR भी कहते हैं, उसका प्रयोग करना होता है, क्योंकि इन किस्मों में खाद की मात्रा अधिक डालनी पड़ती है, जिससे पौधों की हाइट जो है वो अधिक हो जाती है और हाइट अधिक होने के कारण फसल के गिरने का खतरा जो है बना रहता है। इसलिए पौधे की हाइट को रोकने के लिए PGR यानी कि प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर का प्रयोग करना होता है। PGR या प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर का छिड़काव गेहूं की फसल में दो बार किया जाता है। पहला जब किया जाता है जब आपकी फसल 50 दिन की होती है, उस समय तने में पहली गांठ बन रही होती है, और दूसरी बार उस समय छिड़काव किया जाता है जब आपकी फसल 80 से पचासी दिन की होती है, जैसे कि फसल इस समय हो चुकी है। तो अब इसके बाद बात आती है कि आपको कौन से PGR का प्रयोग करना है, यानी कि कौन से प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर का और कितनी मात्रा में प्रयोग करना है। तो लियोसिन के नाम से एक प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर आता है, इसका प्रयोग ढाई सौ से तीन सौ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से करना है। और इसके साथ साथ आपको फोलिकर टेबुकोनाजोल, इसका प्रयोग भी डेढ़ सौ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से करना है। और एक बात का विशेष ध्यान रखें, छिड़काव करते समय आपको डेढ़ सौ लीटर पानी प्रति एकड़ के हिसाब से प्रयोग करना है।
ये छिड़काव करने से पौधे की हाइट जो मेंटेन होगी, बालियाँ भी अच्छी और स्वस्थ आएंगी और दानों से भरी हुई होंगी, फसल गिरेगी नहीं। और अगर आपकी फसल जो है गिरेगी नहीं, उसमें बालियाँ अच्छी मात्रा में आएंगी, बालियाँ जो हैं वो स्वस्थ होंगी, दानों से भरी हुई होंगी, तो अच्छी पैदावार होना स्वाभाविक है। तो किसान साथियों, इस समय आप ऐसा कर अच्छी पैदावार ले सकते हैं। लेकिन उन किसान साथियों को जिन्होंने इन अगेती किस्मों की जो बिजाई पाँच नवंबर के बाद की है, यानी कि जिसे सामान्य समय पर बिजाई कहते हैं, सामान्य समय पर या पछेती बिजाई इन वैरायटियों की जिन हमारे किसान भाइयों ने की है, उन्हें plant growth regulator का प्रयोग बिल्कुल नहीं करना है। PGR का प्रयोग उन्हीं किसानों को करना है जिन्होंने अगेती किस्मों की अगेती बिजाई, यानी कि 25 अक्टूबर से 5 नवंबर के बीच जिन्होंने बिजाई की है। तो किसान साथियों, ये थी अगेती किस्मों के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी। अगर आपको हमारी यह जानकारी अच्छी लगी, अगर आपको हमारा यह प्रयास अच्छा लगा, तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे खेतीबाड़ी से जुड़ी सही और सटीक जानकारी आपको समय-समय पर मिलती रहे। नमस्कार।